नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। मोटी सैलरी वाली सरकारी नौकरी पाने का ख्वाब सच करने का मौका Hindustan Petroleum कॉरपोरेशन लिमिटेड दे रहा है। इस संस्थान ने कई अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में 300 से ज़्यादा नौकरियां निकाली हैं। जिन पदों पर भर्तियां की जानी हैं उनमें इंजीनियर, ऑफिसर और असिस्टेंट मैनेजर के पद बताए गए हैं। जो कैंडिडेट्स ये नौकरी करना चाहते हैं उन्हें hindustan petroleum डॉट कॉम के जरिए आवेदन करना होगा। अब आइए जान लेते हैं कौन-कौन से पदों पर भर्ती होनी है। Hindustan Petroleum कॉरपोरेशन लिमिटेड की ओर से निकाले गए इंजीनियर, ऑफिसर और असिस्टेंट मैनेजर के कुल 312 पद हैं। इनमें मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल, इंस्ट्रूमेंटेशन और केमिकल ट्रेड्स में इंजीनियर की भर्ती होनी है। इन पदों पर भर्तियां बतौर परमानेंट एम्प्लॉय होगी, लेकिन एक पद ऐसा भी है जिस पर कॉन्ट्रैक्ट पर ज्वाइनिंग की जाएगी। जिस पर कॉन्ट्रैक्ट पर नौकरी मिलेगी वो इंफॉर्मेशन सिस्टम्स यानी आईएस ऑफिसर हैं। अब आइए जान लेते हैं कौन सी डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं। नौकरी के लिए जिन पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं उनमें इंजीनियर पदों पर भर्ती के लिए संबंधित ट्रेड में 4 साल की डिग्री मांगी गई है। इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने वालों की उम्र 25 साल तक होनी चाहिए। अन्य पदों के लिए अलग क्वालिफिकेशन भी मांगी गई है। अब आइए जान लेते हैं अलग पद के लिए अलग योग्यता और उम्र सीमा क्या रखी गई है। इंफॉर्मेशन सिस्टम यानी आईएस ऑफिसर बनने के लिए कैंडिडेट्स के पास 4 साल की बीटेक या एमसीए की डिग्री होनी चाहिए। इन पदों के लिए 29 साल तक अधिकतम वाले अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि जो कैंडिडेट्स किसी भी रिजर्व कैटेगरी से आते हैं उन्हें नियमों के मुताबिक छूट दी जाएगी। अब आइए जान लेते हैं किसे किसे देनी होगी एप्लीकेशन फीस। इन सभी पदों पर एप्लीकेशन फीस सिर्फ अनारक्षित, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी नॉन क्रीमी लेयर और आर्थिक रूप से कमजोर श्रेणी के कैंडिडेट्स को देनी है। इन्हें फॉर्म भरने के लिए ग्यारह सौ अस्सी रुपये फीस देनी होगी। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और दिव्यांग श्रेणी के कैंडिडेट्स को कोई फीस नहीं देनी होगी। अब आइए जानते हैं सैलरी डिटेल और आवेदन करने का तरीका। Hindustan Petroleum कॉरपोरेशन लिमिटेड की ओर से निकाले गए इन पदों पर पचास हजार से दो लाख अस्सी हजार तक सैलरी मिलेगी। अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट्स को Hindustan Petroleum डॉट कॉम पर जाकर कैरियर्स ऑप्शन में जॉब ओपनिंग्स सेलेक्ट कर आवर करंट ओपनिंग्स पर जाना होगा। इसके बाद रिक्रूटमेंट ऑफ ऑफिसर पर जाकर अप्लाई करना होगा। यहां तक पहुंचने के बाद साइन इन करके रजिस्ट्रेशन कर मांगी गई डिटेल भरें और डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें। फॉर्म भरने के बाद प्रिंट आउट ले लें। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी है हमें कमेंट सेक्शन में जाकर के ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और अगर ये वीडियो आप Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।